बच्चों देखो ज्यान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ सिक्षा दर्शन जी हाँ पढ़ाई के साथ मस्तिवी यह है सिक्षा विभाग राजस्थान सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनुठा रोचक कारिक्रम है से बारा तक विडियो के माध्यम से अध्यन कर सकते हैं इस कारिक्रम में आपको घर बैटे सप्ता के प्रथम पांच दिन सभी विशयों की विशय वस्तू अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रतेक्षनिवार को विबिन शेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से समंदित, जानकारी के साथ-साथ मनोरंजक कहानियों पकटपुत्लियों के खेल का भी आनन ले सकेंगे राजस्थान राज्य सैक्षिक अनुसंधान एवं प्रासिक्षन परिसद उदायपूर के तत्वाधान में जिसमें कक्षा 9-10 के लिए 12.5-1.5 बजे तक तथा कक्षा 11-12 के लिए 12.5-1.5 बजे तक तथा कक्षा 1-5 के लिए 3-3.5 बजे तक एवं कक्षा 6-8 के लिए 3.5 बजे से 7-4 बजे तक सैक्षिक कारिक्रम प्रसारित होगा बच्चों आज हम पढ़ेंगे कक्षा 1 में गणत विशय में वस्तूओं का माप भाग 2 वैभाग 3 कक्षा 2 में गणत विशय में संख्याओं का क्रम भाग 2 कक्षा 3 में गणत विशय में तीन अंकों की संख्याओं की समझ भाग 2 कक्षा 4 में गणत विशय में तो अंकों की संख्याओं का योग भाग 2 वैकक्षा 5 में हिंदी विशय में अपनी वस्तूओं बड़ी, बिग और छोटी स्मॉल वस्तुमों को पहचानने के तिल्चस्प उदारन भाग एग हेलो बच्चों, पिछली वीडियो में हमने सीखा छोटी और बड़ी वस्तुमों को पहचानना सबसे छोटी और सबसे बड़ी वस्तु को पहचानना इस वीडियो में हम छोटी और बड़ी वस्तुओं को पहचानने के कुछ और उदारन देखेंगे आज टीनू चुहा और मीनू बिल्ली एक साथ खेल रहे हैं खेलते खेलते उन्हें भूख लग गई चलो टीनू कुछ खाते हैं हाँ मीनू भूख तो मुझे भी सोर से लगी है रसोई में चलते हैं वहाँ खाने को ब्रेड होगी मीनू और टीनू दोनो रसोई में जाते हैं वहाँ दो ब्रेड रखी हुई थी एक छोटी और एक बड़ी बच्चों क्या आप पता सकते हैं कि इन में से कौन सी ब्रेड छोटी है और कौन सी बड़ी आए देखें जी हाँ आपने सही सोचा बच्चों ये वाली ब्रेड बड़ी है और ये वाली छोटी मीनू बिल्ली उन दोनों में बड़ी है तो वो बड़ी ब्रड ले लेती है और टीनू छोटा है तो वो छोटी ब्रड ले लेता है खाने के बाद टीनू और मीनू खूब खेलते हैं और फिर अपने अपने घर के लिए चले जाते है बच्चों ये रहा मीनू का घर और ये रहा टीनू का घर क्या आप बता सकते हैं कि इन में से किसका घर बड़ा है? आईए देखें जी हाँ आपने सही सोचा बच्चों मीनू का घर टीनू के घर से बड़ा है और टीनू का घर मीनू के घर से छोटा है तो बच्चों, आपने देखा कि मीनू पिल्ली बड़ी है तो उसने बड़ा ब्रेड खाया और उसका घर भी बड़ा है तीनू चुहा छोटा है तो उसने लिया छोटा ब्रेड और उसका घर भी छोटा है आज मीनू, बिली और टीनू चुहा एक साथ पिकनिक पर आए है दोनू अपने लिए घर से कुछ खाने के लिए लाए है अरी टीनू, तुम्हारा खाने का डिबबा तो बहुत छोटा है और मीनू, तुम्हारा डिबबा मेरे डिबबे से बहुत बड़ा है बच्चों, क्या आपको पता है कि इन में से कौन सा डिबबा टीनू का है? जी हाँ, टीनू का है छोटा वाला डिबबा ये रहा टीनू का डिबबा और ये है मीनू का डिबबा, जो कि टीनू के डिबबे से बड़ा है मीनू और टीनू ने पेट भर कर खाना खाया और फिर वे खेलने लगे बच्चों, आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो में हमने चोटी और बड़ी वस्तुओं को पहचानने के कुछ और उदाहरन देखे बड़ी, बिग और चोटी स्मॉल वस्तुओं को पहचानने के दिल्चस्प उदाहरन भाग दो इस वीडियो में हम चोटी और बड़ी वस्तुओं को पहचानने के कुछ और उदाहरन देखेंगे और सामान्य गलतियों के बारे में जानेंगे जो नहीं करनी चाहिए आज छोटू और पिंकी के मामा उनके लिए दो चॉकलेट लाएं है मा, मुझे इन में से एक चॉकलेट दे दीजिए येलो पिंकी मा, मुझे बड़ी वाली चॉकलेट चाहिए ये तो छोटी है बच्चों, ये रही वो दो चॉकलेट जो उनके मामा लेकर आएं जी हाँ, इन दोनों में से ये चॉकलेट बड़ी है, तो वो ये चॉकलेट लेना चाहती है, और ये चॉकलेट दूसरी चॉकलेट से छोटी है. आज छोटू की मा कमरे में बैठ कर मतर शील रही है, उनकी थाली भर गई है, तो उन्होंने छोटू से कहा, छोटू, जरा रसोई से एक छोटी थाली तो ले आना? छोटू रसोई से थाली लेने चला जाता है, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा कि छोटी थाली कौन सी है? अरे, ये दोनों ही थाली इस थाली से छोटी है, तो मैं कौन सी थाली दू मा को? छोटू वो तीनों ही धालियां मा की पास ले गया और उनसे पूछा मा इन में से ये दोनों ही धालियां इस धाली से छोटी है तो मैं आपको कौन सी धाली दूँ छोटू तुमने सही कहा ये दोनों ही धाली इस धाली से छोटी है क्या तुम मुझे बता सकते हो इन में सबसे छोटी कौन सी है? हाँ मा, सबसे छोटी ये वाली थाली है, है ना मा? हाँ छोटू, तुमने एक दम सही कहा, जाओ, अब बाकी दोनों थालियां वापस रखाओ ठीक है मा? बच्चों, देखा आपने, इन तीनों थालियों में सबसे छोटी थाली है ये और सबसे बड़ी थाली है ये तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही इन वीडियों में हमने बड़ी और छोटी वस्तुमों की पहचान करना सीखा मुझे आशा है कि आप यहाँ विशय ठीक से समझ गए होंगे बड़ी बच्चों बच्चों, आज का अगला पार्ट कक्षा दो में गणत विशय में संख्याओं का क्रम भाग दो बच्चों, इस वीडियों में हम कुछ दिल्चस्प उदाहरन के द्वारा संख्याओं के क्रम को थोड़ा और अच्चे से समझेंगे अरे हानी, देखो यहाँ गेंदों के दो बच्चे है इनमें से कौन से बच्चे में अधिक गेंद है? यहाँ एक बच्चे में एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस गेंद है और दूसरे बच्चे में एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ गेंद है तो यहाँ पहले बच्चे में दूसरे बच्चे से अधिक गेंद है गिंती करते समय कौन से संख्या पहले आती है? आठ या दस? हाँ, गिंती करते समय आठ पहले बोलते है तो आठ पहले आएंगे बिल्कुल सही क्योंकि आठ दस से छूटी संख्या है इसलिए हम आठ को पहले बोलते है फिर दस को अब ये बताओ हनी कि दोनों बक्से में कुल मिलाकर कितनी गेंद है दोनों बक्से में कुल मिलाकर दस और आठ अठारा गेंद है अब मैं यहां तीसरा बक्सा रखती हूँ, इसमें नौ गेंध है अब यह बताओ कि दिये हुए तीन बक्सों में कौन से बक्से में सबसे कम गेंध है यहां पहले बक्से में दस, दूसरे बक्से में आठ और तीसरे बक्से में नौ गेंधे है एक से दस की गिंती करते समय आठ, नौ और दस से पहले आता है हम देख सकते हैं कि सबसे छोटी संख्या यहां आठ है इसलिए दूसरे बक्से में सबसे कम गेंद है और सबसे बड़ी संख्या यहां दस है इसलिए पहले बक्से में सबसे अधिक गेंदे है शाबबाश हनी, चलो अब ये बताओ कि क्या तुम बता सकते हो कि 10, 8, 9 को हम गिंती के अनुसार कैसे बोलते है? हाँ, गिंती करते समय 8 पहले बोलते है, फिर 9 और 10 बोलते है बिल्कुल हनी, इसे 8, 9, 10 के क्रम में बोला जाता है वा, सही बात है, चलो, अब हम सब चलते है बच्चो, उमीद है, आपको कम या अधिक संख्याओं के बारे में समझ आ गया होगा और आप गिंती के क्रम को भी अच्छे से समझ चुके होंगे अगली वीडियो में कुछ और उदाहरन देखेंगे बच्चो, आज का अगला पार्ट कक्षा तीन में गणत विशय में तीन अंको की संख्याओं की समझ भाग दो बच्चो, क्या आपको अप्पो की मार्किट की सैर याद है? हमने पिछले पार्ट में समुह के द्वारा तीन अंको के संख्याओं को जल्दी गिनना सिखा बच्चो, जैसे हमने बतक चाचा के थैलियों की मदद से तीन अंको की संख्याओं को सो, दस और एक के संख्याओं में लिखना सीखा ठीक उसी तरह से हम किसी तरह तीन अंको की संख्याओं को सो, दस और एक के संख्याओं में लिख सकते हैं आईए इसका एक और उधारन देखें मान लो आपको 281 अंडे 100, 10 और 1 के समुहों में गिनने हो तो आप पहले 281 को विस्तारित रूप में लिखें और फिर ध्यान दें तो पाएंगे कि 200, 100 के 2 समुहों से बनता है असी 10 के 8 समुहों से और एक अंडा किसी समुहों में नहीं आपाता आईए अब इस पार्ट में हम अप्पो की जन्दिन की तयारी कहां तक पहुँची ये देखें और तीन अंकों की संख्या को समुह से पैचानना सीखें जन्ग दिन की तयारी के लिए अप्पू चंदा के फूलों की दुकान पर जा रहा है चंदा फूलों को बड़ी सो फूलों की मालाओं, छोटी दस फूलों की मालाओं और खुले फूल भी बेचती है अप्पू को चंदा ने तीन सौ फूलों की माला है, दो दस फूलों की माला है और साथ खुले फूल उसके घर को सजाने के लिए दिये है अप्पू ये सोच सोच के परिशान है कि चंदा ने उसे कुल कितने फूल दिये है आईए देखें ये कौन सी संख्या है यदि हम 300 फूलों की मालाओं को जोड़ें तो कुल 300 फूल हुए अब हम 2 10 फूलों की मालाओं को जोड़ेंगे तो कुल 20 फूल हुए और हमारे पास 7 खुले फूल है अब हम विस्तारित रूप से संख्या लिखने के प्रक्रिया की मदद से संख्या को पैचान सकेंगे इस तरह चंदा ने अप्पू को कुल 327 फूल दिये हैं अब अप्पू अपने मेहमानों के लिए लड्डू ले जाना चाहता है हर मेमान के लिए उसे एक लड्डू चाहिए उसने छे सो लड्डू के बॉक्स लिए चार दस लड्डू के बॉक्स लिए और तीन खुले लड्डू लिए क्या आप बता सकते हैं कि अप्पू के घर कितने मेमान आने वाले हैं आईए इसे एक साथ करते हैं च्छे सौ लड्डू के बॉक्स में छे सू लड्डू हैं, चार दस लड्डूों के बॉक्स में कुल चालिस लड्डू हैं और तीन खुले हैं, अब विश्तारित रूप से हम संख्या को लिखेंगे और 643 संख्या तयार है अरे वा, अप्पो की पार्टी में 643 मेमान आने वाले हैं चलो आप और हम भी चलें अप्पो अपनी पार्टी धूमधाम से मना रहा है तो बच्चो, आज हमने तीन अंको की संख्या के समू से पैचान ना सीखा बच्चो, आज का अगला पार्ट कक्षा 4 में करत विशय में दो अंको की संख्याओं का योग भाग दो बच्चो, आईए, हम दो अंको वाली संख्या को जल्दी जोडने की एक और प्रकिरिया सीखें आओ बच्चो, मैं आपको एक कहानी सुनाओ एक दिन एक कववा पानी के खोज में प्यासा इधर उदर भटक रहा था तभी उसे दूर एक पानी का घड़ा नजर आया कववा बहुत खुश हो गया और उलकर घड़े के पास चला गया लेकिन बेचारा उदास हो गया घड़े में पानी बिलकुल नीचे था कववे की चोंच पानी तक नहीं पहुँच पा रही थी कववे को एक तरकीब सुजी उसने सोचा कि अगर वो घड़े में पत्थर डाले तो पानी उपर आ जाएगा और वो आसानी से पानी पी पाएगा कववा पत्थर की खोज में निकल पड़ा पहले वो अपने दोस्त बनी खरगोश के पास गया बनी ने उसे 21 पत्थर दिये फिर वो गगु गेंडा के पास गया और गगु ने उसे 15 पत्थर दिये क्या आप बता सकते हैं कि कववे के पास अब कुल कितने पत्थर हो गए आईए दो अंको की संख्या को जल्दी जोड़ने की एक और प्रकिरिया सीखे हम 21 को इस तरह 20 में 1 जोड़ कर लिख सकते हैं और उसी तरह 15 को 10 में 5 जोड़ कर लिख सकते हैं अब हम दो अंको वाली संख्याओं को एक साथ और एक अंक की संख्याओं को एक साथ इस तरह लिखेंगे अब हम दो अंको वाली संख्याओं को जोड़ेंगे 20 में 10 जोड़ कर हो गए 30 और अब हम एक में पांच जोड़ेंगे ये हो गए छे अब अंत में तीस में छे जोड़कर हो गए छतिस जी हाँ कववे ने कुल छतिस पत्थर एकटे कर लिए कववे ने ये छतिस पत्थर घड़े में डाले और पानी को उपर आते देख वो खुश हो गया उसने तुरंट अपनी चोंच घड़े में घुसाई और पानी पीने की कोशिश की लेकिन पानी अब भी बहुत नीचे था कववे पत्थर के खोज में फिर निकल पड़ा इस बार वो अपने दोस्त अप्वु हादी के पास पहुचा अप्वु बहुत बलवान है उसने कववे को 42 पत्थर एक साथ दे दिये कववे खुश हो गया और घड़े की ओर उड़कर चला गया वो सोच रहा है कि क्या अब उसके पास काफी पत्थर हो गए आईए पता लगाएं कि कववे के पास अब कुल कितने पत्थर हो गए कववे के पास कुल 36 पत्थर थे अब उसमें अप्पु के दिये 42 पत्थर जोड़ेंगे हम 36 को इस तरह 30 में 6 जोड़कर लिख सकते हैं और उसी तरह 42 को 40 में 2 जोड़कर लिख सकते हैं अब हम दो अंको वाली संख्याओं को एक साथ लिखकर जोड़ेंगे 30 में 40 जोड़कर हो गए 70 और एक अंकी संख्याओं को एक साथ लिखकर जोड़ेंगे 6 में 2 जोड़ेंगे ये हो गए 8 अब अंत में 70 में 8 जोड़कर हो गए 78 जी हाँ कव्वे ने अब कुल 78 पत्थर एकटा कर लिए कव्वे ने अप्पु के दिये पत्थर घड़े में डाले अरे वाँ पानी उपर आ गया कव्वा बहुत खुश हो गया उसने तुरंत अपनी चोँच घड़े में डाली और अब वो पानी पी सकता था उसने घड़े से पानी पिया और खुशी खुशी अपने घर पुड़ चला गया बच्चो इस पाठ में हमने दो अंको वाली संख्या को जल्दी जोड़नी की प्रकिरिया सीखी बच्चो आज का अगला पाठ कक्षा पाँच में हिंदी विश्य में अपनी वस्तू तो बच्चो आज हम आपके लिए लाया हैं क्लास पाँच का पार्ट नमबर तीन जिसका शीर्शक है अपनी वस्तू आएए देखते हैं कि इस पार्ट में लेखक ने किस परकार की कहनी या प्रस्तुत किये और वो क्या सीख हमें इस पार्ट के माद्यम से देना चाते हैं तो चलिए पढ़ना शूरू करते हैं पार्ट एक महात्मा जी कहीं जा रहे थे मार्ग में यानि रास्ते में मार्ग में उन्होंने एक स्थान पर दो व्यक्तियों को उची आवाज में बोलते सुना बच्चों आप जानते हैं कि जब दो व्यक्तिय आपस में लड़ाई जगड़ा करते हैं या उनमें कोई नाइत तफाके हो जाती है किसी बात पर जगड़ा होता है तो वो लोग जोर-जोर से बोलना शुरू कर देते हैं तो वो ही लेखक नया का है कि दो व्यक्ति रास्ते में खड़े थे और दोनों उची आवाज में बात कर रहे थे तो इससे में पता चला है कि दोनों के बीच कोई ना कोई विवाद था या कोई लड़ाई थी दोनों ही हातों में लट लिए एक दूसरे के प्राण लेने को उद्धत दिखाई देते थे अब ये बात इसपश्ट हो गई कि लिखा के रहा है कि दोनों विव्यक्तियों के हाथ में लट थे लट आप जानते हैं पुलिस वालों के हाथ में आपने डंडा देखा होगा उस डंडे को हम कहते हैं लट और प्राण लेने को अद्धत या ऐसा लगता था कि दोनों एक दूसरे को जान से माणडाना चाहते हैं एक कहता था कि यह भूमी मेरी है भूमी याद निए जमीन और मैं इसका स्वामी हूँ यादी मैं इसका माली को हूँ जब कि दूसरा उस भूमी को अपना अपनी बतला रहा था इसका मतलब यह हुआ कि एक जमीन का विवाद था यानि कोई भूमी थी कोई जमीन थी और दोनों व्यक्ति यह कह रहे थे कि यह जमीन मेरी है यह जमीन मेरी है उस भूमी पर अपना अपना स्वामित्व जतलाने के लिए दोनों ही करोध से लाल पीले हो रहे थे बच्चा आप यहां देखें कि यह एक महावरा है लाल पीले होना जब वेक्ति गुस्से में आ जाता है तो आपने देखा होगा कि उसके आखें गुस्से से लाल हो जाती है और चेहरा और कान भी उसके लाल हो जाते है तो उसे अधर पर यह महावरा बन गया है लाल पीला होना जब कोई वेक्ति गुस्से में होता है तो हम उसे कहते हैं कि वो गुस्से से लाल पीला हो गया है तो यहां जो व्यक्ति दोने सड़क पड़ खरे थे और अब जमीन के लिए लट रहे थे तो वो दोनों भी लाल पीले हो रहे थे क्योंकि दोनों ही क्रोध में थे और अपने अपने पक्ष में दलीलें दे रहे थे यानि दोनों ही ये साबित करने की कोशिश कर रहे थे कि ये जमीन मेरी है और इसके पक्ष में दोनों ही परमान या दलीले परस्तुत कर रहे थे संत महात्मा तो सुभाव से इस दयालू परोब कारी होते हैं सदैव सबका भला ही चाहते हैं उन्होंने मन ही मन विचार किया कि ये दोनों लड़ाई जगड़ा करके वियर्थ ही अपने प्राण गवाने पर तुले होें तो महात्मा जी ने जब देखा कि सड़क पर दोनों लोग लड़ रहे हैं के मन में ख्याल आए कि दोनों लड़ाई जगरा कर रहा है और कहीं ऐसा नहों कि एक दूसरे के प्राण ले लें और वियर्थ ही वियर्थ का मरल होता है बेकार बेकार ही जो है वो अपने जिन्दगी ये इस तरह से खराब कर लें अतएव यानि इसलिए इन्हें समझा बुझा कर शांत करने और इनका अपस में समझाता कराने का प्रियास करना चाहिए तो उन्हें सोचा कि मुझे कोशिश करनी चाहिए प्रियास करना चाहिए कि मैं इन दोनों की मिद्दे इन दोनों के बीच में समझाता करवादू और इस जगड़े को खत्म करवादू यह सोचकर वे उनके निकट गए और उन्हें संबोधित करते हुए बोले हे भद्र पुर्शों भद्र का मतलब होता है अच्छे व्यक्ति हूँ तुम लोग कौन हो और आपस में जगड़ा क्यों कर रहे हूँ यहां आपने देखा कि यह जो सेंटेंस है यह जो वाक्य है यह दरसल एक प्रश्न है संत ने उन दोनों व्यक्तियों को संबोधित करते हुए प्रश्न किया तो इसलिए अंत में प्रश्नवाशक चिन जो है वो यहां लगाया गया है इससे तरह से आप यहां देख रहे हैं यहां भी एक चिन लगाया गया है इसको कहते हैं विसमे बोधी कारी चिन यह ऐसी जगा लगा जाता जब हम किसी को आवाज देते हैं तो यहां क्योंकि उन्होंने उन दोनों से मुखातिव होते हुए उनको संबोधित करते हुए बात की तो इसलिए संबोधिकारी चिनम नहीं लगा दिया महात्मा जी को देखकर उन में से एक व्यक्ति बोला महात्मन अब देखें यहां भी संबोधि करीजिन लगा है क्योंकि वो संबोधित कर रहे हैं महात्मा को हम दोनों भाई हैं हमारे पिता ने मरते समय अपनी संपत्ति का जो बटवारा किया था उसके अनुसार इस भूमी का मालिक मैं हूँ फिर भी यह व्यर्थ ही जगड़ा कर रहा है व्यर्थ का मतलब बेकार दूसरा व्यक्ति ततकाल चिल्ला उठा महाराज यह बिलकुल जूट बोल रहा है यह भूमी इसके भाग में नहीं बलकि मेरे भाग माती है इसलिए इसका असली मालिक मैं हूँ यह जूट मूट ही इसे अपनी बतला कर और मुझे डरा धमका कर इसे हड़पना चाहता है तो देखा आपने दोनों यक्तियों ने उस भूमी पर अपना अपना दावा प्रस्तुत किया दोनों ने कहा कि यह भूमी मेरी है महात्मा जी ने शांत भाव से फरमाया तुम दोनों ही इस भूमी को अपना कहते हो और अपने अपने पक्ष में दलिलें देते हो ऐसे तो इसका निर्ने कभी नहीं होगा इसलिए अच्छा यही रहेगा कि जिस भूमी के लिए तुम दोनों मरने मारने पर उतारू हो उससे ही ये बात पूछलो कि उसका असली मालिक तुम दोनों में से कौन है वे स्वेम ही इस बात का निने कर देगी कुछ पल तक तो दोनों महात्मा जी के मुक्की और ताक्ते रहे पिर बोले किन्तु ये कैसे संबह है भूमी भी कभी बोलती है यहां देखें क्योंकि यह प्रश्न था इसलिए प्रश्न वाचक चिन का प्रियोग किया गया है और यहां क्योंकि यह एक विस्मय की बात थी एक ताज्जुक की बात थी तो ये चिन वापस हमने विस्मे बोधी कारी चिन यहां लगाया गया है महात्मा जी ने उत्तर दिया हाँ वह अवश्य बोलती है परंतु उसकी आवाज तुम लोग नहीं सुन सकते हम सुन सकते हैं किन्तु ये बताओ कि भूमी जो भी निर्ने देगी क्या वह तुम दोनों को मानने होगा तो महात्मा जी ने उन से प्रश्मिक किया पहले तो उनको बताया कि हाँ ये जो जमीन है ये जो भूमी है वो सुनती है लेकिन हर एक की बात ये नहीं सुनती हाँ मैं इस चाबिल हूँ मेरे अंदर ये सामर्थ है कि मैं जमीन की इस भूमी की बात को उसकी आवास को सुन सकता हूँ लेकिन सबसे पहले मुझे बताओ कि अगर मैंने इसकी बात सुनी और इसने जो नर्ने दिया भूमी ने जो नर्ने दिया जो फैसला भूमी करेगी वो फैसला तुम मानने के लिए तैयार हो या नहीं दोनों भाई इस बात पर राजी हो गए तब महात्मा जी बोले मुझे बहुत जोरों की भूक लग रही है पहले मुझे भोजन कराओ वे बोले भूमी का निर्ने हो जाए फिर आपको डट कर खाना खिलाएंगे महात्मा जी ने कहा भूमी का निर्ने तो हो ही जाएगा वह कहीं भागी थोड़ी जा रही है पहले भोजन हो जाए ताकि मन मस्तिश को कुछ ठिकान आए इसलिए तुम दोनों अपने घर से भोजन ले आओ तब तक हम यहीं बैठे हैं यह कहकर महात्मा जी पेड़ की छाया में बैठ गए दोनों भाई गर गए और अपने अपने घर से भोजन बनवा कर ले आए महात्मा जी ने उन दोनों को बैठ जाने को कहा तद पश्चात उन्होंने भोजन के तीन भाग किये और दोनों भाईयों को भोजन करने का आदेश देकर स्वयम भी भोजन करने लगे इस प्रकार उपर की सब बातचीत तथा भोजन आदी में लगबग दो घंटे लग गए महात्मा जी का इस समस्त कार्यवाही का उद्देश केवल यह था कि दोनों का कुरोद कुछ कम हो जाए ताकि उन्हें संजाया बुझाया जा सके और हुआ भी यही वे दोनों जब भोजन से निव्रत हुए तो काफी शान्त थे उन्होंने महात्मा जी के चर्णों में विन्य की महाराज या भूमी तो कुछ बोलेगी नहीं इसलिए आप ही हमारा निव्रत क्रणे कर दीजिए महात्मा जी ने कहा हम इस भूमी से पूच कर इसका निव्रत करते हैं यह कहकर उन्होंने अपना कान भूमी के साथ लगाया मानो कुछ सुनने का प्रत्न कर रहे हूं कुछ देर तक तो वे भूमी के साथ कान लगाए रहे पिर सीधे बैट गए और गंभीर वानी में बोले ये भूमी तो कुछ और ही कह रही है दोनों भाई बोले महराज भूमी क्या कह रही है महात्मा जी ने कहा यह भूमी कहती है कि यह दोनों व्यर्थ ही मेरे ओपर अधिकार जमाने के लिए जगडा कर रहे हैं क्योंकि मैं इन दोनों में से किसी की भी नहीं हूँ हाँ यह दोनों अवश्य मेरे हैं मैंने इनकी कई पीड़ियों को पाला है और जाते हुए भी देखा है महात्मा जी की बात सुनकर दोनों भाई बड़े लज्जित हुए और महात्मा जी के चर्णों में गिर पड़े महात्मा जी ने लोहा गर्म देखकर चोट की और उन्हें समझाते हुए कहा तनिक विचार करो कि जिस भूमी के लिए तुम लोग आपस में लड़ रहे हो जगड़ा कर रहे हो क्या वै आज तक किसी की बनी है जो तुम लोगों की बन जाएगी मनुष्य मेरी मेरी कहकर व्यर्त यतन करता है यानि बेकार कोशिश करता है यह नहीं सोचता कि इन में से कुछ भी मनुष्य का अपना नहीं है बड़े बड़े च्छत्रपती राजा भी इन्हें अपना अपना कहकर चले गए और अंतु साथ क्या ले गए कुछ भी नहीं वे जैसे खाली हाथ संसार में आये थे वैसे ही खाली हाथ इस संसार से चले गए तुम लोग भूमी के चोटे से टुकड़े के लिए जगड़ा करके अपने अनमोल जीवन को नश्ट करने पर क्यों तुली हो ये भूमी ना तुमारी है और नहीं तुमारी बनेगी भूमी ही क्या संसार के जितने भी पदार्थ हैं धन संपत्ती हैं मकान आदी हैं और इन में से कुछ भी तुमारा नहीं है तुम्हारी अपनी वस्तुत औ केवर बोजन भक्ती और तुम्हारे अच्छे कर्म है जो लोग पर लोग के संगी साती है शेष सब कुछ तो यही रह जाता है अतैव आपस में लड़ने जगड़ने और मनुश्य जन्म के मुल्लेवान समय को व्यार्थ नस्ट करने के अपिक्षा जीवन को अच्छे कर्मों और नाम सुमिरन में लगाओ ताकि तुम्हारा लोग पर लोग समर जाए दोनों ने महात्मा जी के चर्णों में गिर कर अपनी भूल के लिए शमा मांगी उस दिन से सब के साथ प्रेम का वैवार करते हुए अपने समय को बजन भक्ती में लगाते हुए अपना जन्म सफल करने लगे तो बच्चो देखा आपने के एक महात्मा जी के माध्यम से इस पार्ट में ये समझाया गया है कि हमें भौतीक वस्तों दुनिया की चीजों से महबबत नहीं करनी चाहिए बलकि भजन भक्ती में अपना ध्यान लगाना चाहिए क्योंकि दुनिया की ये चीज़ें हमारे सा लिह पार्त नहीं जाती आज के लिए बस इतना आएं धन्यवाद बच्चो अज हमने पढ़ा है कक्षा 1 में करत विशय में वस्तू का माप भाग दो विभाग तीन कक्षा 2 में गरत विशय में शंख्यान का received भाग दो कक्षा 3 में गरत विशय में तीन अंकोंकों की शंख संख्याओं की समझ भाग दो, कक्षा 4 में गणत विशय में दो अंकों की संख्याओं का योग भाग दो, पर कक्षा 5 में हिंदे विशय में अपनी वस्तू. बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा एक में गणत विशय में एक से दस तक गिन्ना, कक्षा दो में गणत विशय में संख्याओं का क्रम भाग तीन, कक्षा तीन में गणत विशय में तीन अंकों की संख्याओं की समझ भाग तीन, वे कक्षा चार में अंग्रेजी विशय में बच्चों, हमारे इस कारिक्रम के कंटेंट पार्टनर है सेंटर स्क्वेर फांडेशन, इसके अतरिक शिक्षा विभाग के शिक्षर श्री अक्मल नाईम जी ने आज के वीडियो में अपना योगतान दिया है तथा इस कारिक्रम में तक्नीकी सहियो योनिसेफ, स्टरलाइट अड़ इंडिया फांडेशन, एवं पीरामल फांडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है बच्चों, आपको ये कारिक्रम कैसा लगा? अपना सुझाव अवर्षे दें कारिक्रम से समंदिद आपके मन में यदि कोई सुझाव आता है या किसी भी तरह की शंका हो तो आप हमें इमेल कर सकते हैं और डाक द्वारा भेज सकते हैं हमारा इमेल एड्रस है feedback.sikshadarshan2.021-8gmail.com और डाका एड्रस है निदेशक राजस्तान राजिय सक्षिक अनुसंधान एवं प्रसिक्षन परिसत 111 सहेली मार्ग सहेलियों की बाड़ी के सामने उदैपूर 31-30-01